ये जो कार्ड है, इस कार्ड को गौर से देखिए। जी हाँ, ये है एच डी एफ सी का Tata Neu plus credit card और ये कार्ड मैंने फ्री में बनवाया है, वो भी LIFETIME FREE। वैसे तो इस कार्ड के जो है ज्वाइनिंग फ़ी लगते हैं 499, लेकिन मैंने इसको फ्री में बनवाया। तो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि आप भी इसको फ्री में कैसे बनवा सकते हैं। तो बने रहिए मेरे साथ और लास्ट तक इस वीडियो को पूरा देखें, तभी आपको समझ आएगा किस तरह से आप भी इसको फ्री में अप्लाई कर सकते हैं। तो ज़्यादा वेट ना करते वीडियो में आगे चलते हैं और जानते हैं इसके बारे में डिटेल में। वैसे तो एच डी एफ सी ने टाटा के साथ मिलकर दो credit card को, को अभी LIFETIME FREE दिया जा रहा है। एक है HDFC का Tata Neu plus credit card और दूसरा है एच डी एफ सी का Tata Neu infinity credit card. लेकिन आज मैं बात करने वाला हूं टाटा न्यू प्लस के बारे में। ये कार्ड आपको फ्री में कैसे मिलने वाला है। अगर आप फ्री में इसको अप्लाई करना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूंगा, लेकिन उससे पहले इसके जो डिटेल है, क्या-क्या इसके बेनिफिट्स हैं, उसके बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं इसके बेनिफिट के बारे में, यानी यहाँ ज्वाइनिंग फी तो आपको लग नहीं रहा, तो इसके बेनिफिट के बारे में बता दूं। एच डी एफ सी के Tata Neu plus credit card से कोई भी spend करते हैं टाटा के ब्रांड के साथ, यानी टाटा का कोई भी ब्रांड है, टॉप ब्रांड, उसके साथ अगर आप spend करते हैं, यहाँ से आपको 2% का as a cashback new coins earn करने का मौका मिलता है। अगर आप ई एम आई ट्रांजेक्शन करते हैं अपने इस Tata Neu H D F C plus credit card से, चाहे वो टाटा के ब्रांड के साथ हो चाहे वो नॉन टाटा ब्रांड के साथ हो, आपको यहाँ से 1% का न्यू कॉइन्स अर्न करने का मौका मिलता है। इसके साथ साथ आपको ये जो कार्ड है ये दोनों नेटवर्क पे अवेलेबल है, वीज़ा नेटवर्क और रुपे नेटवर्क। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप रुपे नेटवर्क पे लेना चाहते हैं या फिर वीज़ा नेटवर्क पे। जैसे ही आप अप्लाई करने जाएंगे तो यहाँ पे आपको दोनों ऑप्शन शो करेगा। तो अगर आप रुपे नेटवर्क पे लेते हैं तो आपको यहाँ से यूपीआई का बेनिफिट भी मिल जाएगा, और अगर आप यूपीआई के थ्रू spend करते हैं तो आपको 1% का न्यू कॉइन्स अर्न करने का मौका मिलेगा, लेकिन आपको हर महीने सिर्फ 500 न्यू कॉइन्स अर्न करने का मौका मिलेगा अपने यूपीआई spend पे। अगर आप इस कार्ड से कोई भी रेंटल या फिर गवर्नमेंट पेमेंट करते हैं तो यहाँ से आपको कोई भी न्यू कॉइन्स अर्न करने का मौका नहीं मिलता है। ग्रोसरी पे spend करते हैं तो आप हर महीने 1000 का न्यू कॉइन्स अर्न कर सकते हैं। और अगर आप यहाँ से यूटिलिटी पे spend करते हैं तो आपको हर महीने 2000 न्यू कॉइन्स अर्न करने का मौका मिलता है यूटिलिटी बिल्स पे। सेम अगर आप टेलीकॉम या फिर केबल पे कोई भी ट्रांजेक्शन करते हैं तो आपको यहाँ से 2000 न्यू कॉइन्स अर्न करने का मौका मिलता है। उसके साथ साथ आपको एच डी एफ सी बैंक देती है 4 डोमेस्टिक एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस का बेनिफिट। जी हाँ, आपको हर साल 4 डोमेस्टिक एयरपोर्ट लाउंज का बेनिफिट मिलेगा और इसके लिए आपको पर विजिट पे सिर्फ 2 रुपये चार्ज किए जाएंगे, चाहे आपके पास वीज़ा कार्ड हो या फिर रुपे कार्ड। और फाइनली मैं आपको ये बता दूं कि ये जो भी न्यू कॉइन्स आप अर्न करेंगे इसको आप कहाँ spend कर सकते हैं, किस तरह से इसको रिडीम कर सकते हैं। जैसे कि Air India Express, BigBasket, Croma, West Side, Tata CLiQ, Tata CLiQ luxury, hotel booking, purchase on I I H C L.
Tata one M G, Cumin, Titan and Tanishq, इन सभी ब्रांड जो कि टाटा के ब्रांड हैं, आप इस पे अपने जो न्यू कॉइन्स है उसको रिडीम कर सकते हैं। यानी यहाँ से आप इस स्पेंड करके कुछ भी आप परचेज कर सकते हैं, कोई भी सर्विसेज ले सकते हैं। तो यहाँ से आप अपने जो भी कॉइन्स है उसको अच्छे से रिडीम कर सकते हैं। तो ये सभी बेनिफिट आपको मिलेगा फ्री में। जी हाँ, यहाँ पे आपको कोई भी चार्जेस नहीं देने होंगे। और जैसे कि मैंने शुरू में बताया था कि आप इसको फ्री में कैसे अप्लाई कर सकते हैं, तो उसके लिए मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है। आप जाइए वहां से डायरेक्टली उस लिंक को ओपन करिए और वहां से अपना जो कार्ड है उसको अप्लाई करें, जिसके लिए आपको कोई भी फी चार्जेज या फिर कोई भी एनुअल चार्ज नहीं देना होगा, कोई भी ज्वाइनिंग फ़ी आपको नहीं देना होगा और फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। और अभी ये कार्ड बहुत ही ज़्यादा लोगों को मिल रहा है। ये अभी ये जो कार्ड है ये लोगों का धड़ल्ले से जो है वो अप्रूव हो रहा है, तो आपको भी ये कार्ड मिल सकता है। तो जल्दी से अप्लाई करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए थैंक यू सो मच. मिलते हैं अगली वीडियो में।